नमस्कार दोस्तों, कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का कंप्यूटर से जो विद्यार्थी पात्र है उनको बहुत बड़ा इंतज़ार था और ये आपका इंतज़ार जो है अब समाप्त होने वाला है। दस हज़ार एक सौ सत्तावन पदों पर बड़ी भर्ती जो है वो आने वाली है। सिलेबस विभाग के द्वारा अधिकृत सिलेबस जारी कर दिया गया है, वो भी हम देखेंगे। योग्यता क्या है, कौन कौन पात्र है, पीजीडीसीए है, ए लेवल है, ओ लेवल है, पॉलिटेक है, बीसीए, एमसीए, जो भी हम उस पर चर्चा करेंगे। सैलरी कितने मिलने वाली है इसमें, इसमें दो पोस्ट है, एक तो सूचना सहायक की है, वो कंप्यूटर अनुदेशक की है, और एक उसमें सीनियर की है, तो दोनों की हम देखेंगे। और परीक्षा तिथि जो है वो क्या रहने वाली है उस पर बात करेंगे। आयु सीमा जो है वो कितनी हो सकती है, तो संपूर्ण जानकारी के लिए जो है इस वीडियो पे आप देखिए, बने रहिए। तो दोस्तों ये 18 तारीख को विभाग के द्वारा जारी कर दिया गया है। बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक और वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक, इनके पदों के ऊपर भर्ती जो है वो होगी। जिसमें देखिए बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक जो है ये इसका वेतन रहेगा एल आठ और इसका रहेगा एल टेन। तो पहले क्यों ना सैलरी पर ही चर्चा कर ली जाए। एल आठ का मतलब हो जाता है दोस्तों अट्ठाईस सौ ग्रेड पे। पद है इसके नौ हज़ार आठ सौ बासठ, सबसे ज़्यादा है और ये जिला स्तर का कैडर है। और ये जो एल टेन है ये जैसे शिक्षा विभाग की बात करें तो जैसे ग्रेड थर्ड और ये ग्रेड सेकंड के मुकाबले आप मान सकते हैं इनको, संभाग स्तर का हो गया। और यहाँ की बात करें इसमें तो ये पद है दो सौ पचानवे, तो इसके पद कम है, इसके पद बहुत ज़्यादा है। एल टेन जो है ये जो है एल टेन इसका ग्रेड पे आपके होने वाला है छत्तीस सौ एल टेन का, ठीक है। और ये जो है ये होगा इसका ग्रेड पे आपके अट्ठाईस सौ, ये छत्तीस सौ ग्रेड पे। अब थोड़ी सी और बात करें तो एल आठ जो है इसके लिए छब्बीस हज़ार तीन सौ आपका बेसिक होगा अगर आप प्रोबेशन पूरा कर लेते हैं तो। और प्रोबेशन के दौरान आपको अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये लगभग मिलने वाले हैं, जैसा कि इस समकक्ष पद पे जो लगे हुए हैं उनकी सूचना के आधार पे। और ओवरऑल सैलरी की बात करें अगर कि छब्बीस हज़ार तीन सौ आपका बेसिक होता है तो जो ग्रोस पेमेंट है जिसमें एच आर और अन्य भत्ते जोड़ के वो करीब पैंतीस हज़ार के आसपास पहुंचता है। तो ये तो सैलरी की बात हो गई। एल टेन की बात करें तो इसका और ज़्यादा होने वाला है, इसका तेईस हज़ार सात सौ आपको मिलेगा प्रोबेशन में, और यहाँ पर प्रोबेशन में अठारह पाँच सौ है, इसको मिलेगा तेईस हज़ार सात सौ प्रोबेशन में, और उसके बाद में तैंतीस हज़ार आठ सौ इसका बेसिक होगा। तो इस हिसाब से इसकी ग्रॉस सैलरी चालीस हज़ार के करीब आसपास जाएगी। तो एल टेन और एल एट और एल टेन, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे।
सिलेबस से जुड़ी हुई। ये सिलेबस है। इससे पहले आप कहें तो योग्यता की बात करें कि सिलेबस की, चलो पहले सिलेबस ही देख लेते हैं। इसमें दो पेपर होने वाले हैं सौ सौ क्वेश्चन के। पेपर पहला है, उसमें आपके एक पार्ट है art and culture, history, geography, general science and current affair of Rajasthan. तो इसमें देखो स्पष्ट अभी नहीं बताया है कि किसका होने वाला है, तो करंट अफेयर राजस्थान का है, मगर ये आर्ट और कल्चर, हिस्ट्री, जियोग्राफी ये किसका, राजस्थान का कि इंडिया का? तो इस हिसाब से यहाँ लग रहा है कि ये राजस्थान का ही है। और जनरल साइंस इसमें होने वाली है, फिर मेंटल एबिलिटी है, मेंटल एबिलिटी में आपके ये टॉपिक रहने हैं। उसके बाद में नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी। सिलेबस जो है इस प्रकार वो विभाग जारी करेगा, डिटेल से वही मान्य होगा और ये विभाग के द्वारा ही है, मगर जो पॉइंट जो होगा वो। और पेपर जो है सेल इंक्लूड, तो इसमें ये जो आपके सब्जेक्ट वाला पेपर, एक पेपर और होगा, दो पेपर होंगे, दूसरे वाले पेपर में भी सौ क्वेश्चन होंगे और उसमें mental ability, basic numerical data, fundamental, computer का जो है डाटा प्रोसेसिंग, तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें रहने वाली है कंप्यूटर से जुड़ी हुई। नेटवर्किंग सिक्योरिटी जो है, डाटाबेस मैनेजमेंट, सिस्टम एनालिसिस, ये सब चीज़ें। और इसी के साथ ही वो जो पद है दूसरे वाला पद जो कि आपके सीनियर वाला है, उसमें भी पेपर एक होना है सौ क्वेश्चन का, उसमें भी ये सेम ही है, ये मैटर भी सेम ही है। थोड़ा सा इसमें जो सेकंड पेपर है उसमें कठिनाई का स्तर थोड़ा सा ज़्यादा है, जैसे आप देख सकते हैं कि आप लास्ट में यहाँ देख पा रहे हैं, ये वेब डेवलपमेंट वगैरह ये इसमें एक्स्ट्रा जोड़े गए हैं। अब हम पुनः बात करते हैं जो इसमें पॉइंट बच गए थे। सिलेबस आपने देख लिया, थोड़ा सा राजस्थान जी के करंट अफेयर, हिस्ट्री वगैरह वो है, उसके अलावा मेंटल एबिलिटी है, रीजनिंग है और फिर आपका कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है। योग्यता क्या हो सकती है, क्या क्या होनी चाहिए, तो देखिए इसमें जो सूचना सहायक जो पद है उसके बराबर समकक्ष का कहा गया है, ठीक है। तो एल एट वाली जो है उसमें सूचना सहायक बराबर है। तो सूचना सहायक में ये था कि तीन वर्षीय जो है आपका डिप्लोमा होना चाहिए, जैसे पॉलिटेक है तो जो पॉलिटेक वाले हैं और जो कंप्यूटर से हैं, कंप्यूटर स्ट्रीम से, वो मान्य है। या आपने बी सी ए कर रखा है या फिर आपने एम सी ए कर रखा है तो भी मान्य है, या आपने B S C computer science से कर रखा है तो भी आप एलिजिबल है। और उसके अलावा आपने ग्रेजुएशन कर रखी है किसी भी स्ट्रीम से और आपने डिप्लोमा कर रखा है, डिप्लोमा का मतलब आपने P G D C A कर रखा है तो भी जो है आप इसके लिए पात्र है। इसके अलावा आपने स्नातक कर रखा है और साथ में आपने इलेक्ट्रॉनिक्स से कुछ के साथ ओ लेवल, हाँ ओ लेवल डिप्लोमा और ए लेवल डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है तो भी आप जो है इसके लिए पात्र है। तो ये मोटे तौर पे जो है वो योग्यताएँ हो गई हैं। और अगर वो सीनियर वाला आप देना चाहते हैं तो उसके लिए पीजीडीसीए मान्य नहीं है, जो सीनियर वाली जो पोस्ट है एल टेन वाली उसके लिए। स्पीड वगैरह है टाइपिंग की, वो बीस वगैरह चाहिएगी, वो आगे की बातें हैं, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं इसमें और आपके रहा परीक्षा तिथि की। परीक्षा तिथि अभी अक्टूबर में हम विज्ञप्ति को माने तो जनवरी जो है कम से कम जनवरी में परीक्षा जो है हो सकती है, जनवरी फरवरी में। आयु सीमा क्या रहने वाली है, तो आयु सीमा दोस्तों 21 वर्ष से लेके और 35 वर्ष तक, और ये संभावना है कि एक एक दो हज़ार बाईस को जो है मिनिमम 21 और अधिकतम 35। आयु वर्ग में छूट भी है, आयु वर्ग में छूट जो है आरक्षित वर्ग है सभी, उनको पाँच वर्ष की छूट है, सभी को पाँच वर्ष की। महिला है आप तो दस वर्ष की छूट मिलेगी आरक्षित वर्ग में, चाहे E W S हो, B C O, S C O, S T O. और उसके अलावा तीन साल आपको सभी को छूट मिलने वाले हैं, यानी पैंतीस के बजाय अड़तीस ही मान लीजिए आप, क्योंकि भर्ती नहीं आती है इतने सालों से, तो वो उस हिसाब से जो है कोर्ट के ऑर्डर के तहत तीन साल की वो, तो इक्कीस से आप अड़तीस तो ये मान के चलो, उसके अलावा फिर आप ये अन्य आयु सीमा की छूट मान के चलो। तो दोस्तों इस प्रकार से दस हज़ार एक सौ सत्तावन पदों की भर्ती आ गई है। अगर आपकी विशेष डिमांड आती है तो हम जो है इसका जो राजस्थान वाला पार्ट है उसका हम कोई टेस्ट पेपर या objective question test series Yes Guru app के ऊपर ला सकते हैं। बाकी कंप्यूटर वाला जो मामला है वो हमारे बस का नहीं है, और आप जो है तैयारी में जुट जाइए और फिर शिक्षा विभाग स्कूलों में आपका जो है पदार्पण होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।